सबसे पहले UPSC में आए तो पहले एंसी आएडी का पता नहीं था कि एंसी आएडी पढ़नी पहले बुक्स पढ़नी क्या पढ़ना पढ़ने करने करने काम लगे कर लोगे तो नहीं करने करने चाहिए वो दो मिंट के लिए तो मोटिवेशन कुछ टाइम के लिए सब्सक्राइब करें नमस्ते दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं अभी रात के एक बज़े हैं और हम मुकरजी नेगर के नेरु यार में हैं हमारे साथ बहुत सारी यूपेसी एस्पिरिंट है बात करते हैं उनसे अभी रात को एक बज़े इस वक्त उनकी पढ़ाई कैसे च सब्सक्राइब करते हैं मेरा नाम अंकिर डावी बहुत बढ़ी है चल रही है और सब्सक्राइब करते हैं मेरा मीडियम हिंदी है आपका नम अंसुलुकमार पज़ापती कहां से आप मैं माध्यबदेश थी हूँ अच्छा यह कौन सा अट्टेंट आपका मेरा आप पढ़ाई करके बाहरा है किस वक्त अभी कौन सी बुक पढ़ रही हो क्या पढ़ रहा है अभी में हिंदी सायथ लिट्रेचर का वीडियो देख रहाता है तो आपने अभी पेला अटेंट यह अभी पहला थेश में देंगे अभी हमारा एज नहीं हुई थी कोचिंग स्टाट की ते हैं तो वो जून जुलाई के सम्धिंग द्रिष्टी कोचिंग से पढ़ रहा हूं अट महीन हो गया दिली आयोगी है तो नौंबर में आ गया ता मैं यहां पर देली में आगे तो मुझे घर पर पढ़ते थे उतना मौल नहीं मल पाता था पढ़ने का यहां से तो यहां पर अच्छा लगा पढ़ना और पर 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 पहले घर पर रहते थे मैısस कि म्मतलब कुछ काम रहता था तो यह यहं पहां जले चले जा तो यहां पर आते नहीं पढ़ना है बारवारा गंटे पढ़ लेते हैं, और सबसे पहले UPSC में आए, तो पहले NCID का पता नहीं था कि NCID पढ़नी पहले, बुक्स पढ़नी, क्या पढ़ना, material क्या है, यहां पर आए, senior से मिले, कुछ कोचिंग बगेरा, पहले तो सोचा के self study करेंगे, फिर लगा के आंथ, अगर जिल्दी सेलक्सान चाहिए, पढ़ना तो फिर पहले guidance चाहिए, कोचिंग का, इसलिए पर हमने सोचा कोचिंग कर लेते हैं, इसलिए कर रहे थे पार्वर समय इतना नहीं रहता है, इसलिए आप पना जो तुमको दोस्तियों अगर मिलते हैं, सब्सक्राइब करने लगे कोई काम आ गया किसी फॉन आ गया तो बहुत कर लोगे बट ऑफ लाइन में क्या है तुम यहां होगे सिंसिर टाइप रहोगे मतलब चीज अगर कुछ दिखके तो टीचर से मतलब करेक्टर होगे तो मतलब ऑफ लाइन के कुछ अलागी रहता इतना उलाइन काई आ गौध अप्लाइन में जूपने ब्यूं आ गया तो क्लास बंद हो गया है तो त्सके बारेगुलर्य तैली में है अब यह साथ मैंः साथ में अभी स्था अभी ग्रजुएशन कंप्रीट होगी ब्सी मेंस सब्सक्राइब कोचिंग आप देने के आप कोचिंग अपना देश्टी कोचिंग तुर्चिंग अभी 10 दिन होगी तोड़ा हिलाग के संथिंग पर जाते हैं पूरी की स्थक्ष यह ना ड़ी किया कर सकते हैं यह इसा नहीं ह यहां पर मंतल दिश्टी के वीडियो बगएरा जो पर सेलप स्टडी की थी उनना पहलाद यहां से बो क्या कहते हैं पर आप पर आप आप पहलाद कर दिल्ली में बड़ी अलग रहा है मजा आरा ना को जा यहां मतलब ऐसा मानते हैं जिक दिल्ली की सका संद बहुत मतलब कर दो तक बाता जब सात्में दो सब्सक्राइब अच्छी चलते रहे और सब समय पे सब कुछ साथ मोटर है तो अच्छा लगता अब जो सान नहीं होगा तो घरवालों का भी प्रेसर अपना भी प्रेसर पढ़ने में मन भी नहीं लगता पर मतलब जो चीजे साथ चाहसे है उसके बाद हमारा कुछ होता है पी टी क्वालिफाई हो रहा अगर उसके बाद नहीं हो रहा रहा है तो पहले अपना N.C.I.T की बूक्स कबर करें उसके बाद कोचिंग लेना चाहिए तो कोचिंग ले लो नहीं तोस में लिल जाता है और हिंदी मीडियम जै से अगर लिटरेचर लखना चाहिए तो के साथ में दिभिकिर्थी सर के ड़े बगार मिली जाते तो मैं दे के दो कॉम्बो बेच नहीं लेना चाहिए इस बच्चों को जी एस पर ले ले उसके साथ में हिंदी लिटरिचर अगर कोई भी सब्जेट दोब देख ले अजैसे हमा मेरा मानना है कि अगर जैसे हिस्ट्री ऑफ न रखना तो हिस्ट्री के लिए मनिकांसर बैस्ट है और जैस अगर जो भी आज दिल्ली आ रहा हैं बहुत अपने मतलब हैमली का बैक्ग्राउंड भी मतलब देख दा क्या मतलब कि मुझे सोस समझ के आए कि मतलब मुझे टाइम लगे का देखो अगर यूपी सी में उतर रहे हो इक लंबा इसकी प्रोसेसिंग लंबी जर नहीं है तो मतलब नहीं हो रहा है तो मतलब सारा सजय पर लो एक लो एक बर लॉप क्म सब नहीं को दो एक दो बार उसके बाद ही देना चाहिए उससे पहले मती नहीं कहीं बढ़े देखके ucapc के तो आरे नहीं महीं करने च दीए और आपको ऐसा ही मोटीवेसन है उससे देखते रहते हैं तुरू से देखा कि हाँ ऐसा होते हैं अधिकारी वगर ऐसे होते हम गाँ से आज तक कोई नहीं बला केवल आर्मी में लोग गए पुलिस में लोग गए उसके अलावा कुछ सोचा भी नहीं और टीचर्स बगार भी आपी दर टीचर्स भी नहीं तो असी जगह से आ है क्यों जुचा कोई अलग करना तो जासे मोटीवेसन मिलती कि हमारे अधर से कोई होना चाहिए एसा नहीं है कि सब हमी को प्रियास करना चाहिए कोई तो करेगा तो अभी आपको 10 दिन होए बल्मला दस दिन में क्या है दिली में एक्स Eli में वैसे गूंआ नहीं हूं पहले आया थे नाया था है किम की ने सीज्ट आपने पहले और या वाह से हम देखितません doing दो सीखा दो बहुत कोछ में यह सीखा पहले तो जू पड़ा था उस अट भी जुसूर में स्टार्ट में हम पढ़ते हैं वो सब बेशते का है कि मीडियम अगर हम हिंदी मीडियम से रहे हो अधिकांस गवर्मेंट स्कूल से रहे तो एमपी बोर्ट था तो बैसे हम लोग वैसे थोड़े या सी बैसे से आदे बच्चे तो थोड़े उनका मनें बैक बोन अच्छी मजबूत होती है वो फर्क पड़ जाता है मैंटर नहीं करता है मीडियम बगेरा क्योंकि रभी साक्तर ने यह मतलब साबत कर दिया कि रेंक आ सकती अगर कोई मेहंती बंदा है तो कोई भी मतलब अकर सिंसियर है अपनी मतलब प्रिपरेशन को लेके तो यह कोई मे मतलब करने का आया हूं बसके साब कुछ सोचों मत देखो क्याना बैसे सी सोचने को मतलब बहुत से जीजें बट के लगर जिस चीज के लिए उस पोकुस रहो और कोई मेंटर नहीं करता है कि मेडियम बगेरा बस आओ बढ़िया करो कोई दिक्के दो नहीं पढ़ना पढ़ पढ़ाए कि कुछ नहीं होगा बगर पढ़ाए कि तो आप से यह निगलागा या यह तो यूपीएस्टी है कि दोस्तों मुझे भी लगता है कहीं ने कहीं जैसे रविश्याग निया दृष्टी आइस के इंट्रिव में बोला था उन्होंने कि मेरी इंग्ली अच्छी होन इतना फर्ज बनता है कि आप मारे लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जहिन दोस्तों